2002 में हुए गोधरा काण्ड गुजरात दंगे ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था, जिसके बाद वहां के एक पत्रकार ने गोधरा kand के दंगों पर Sting operation किया था। उस स्टिंग को लेकर एक किताब लिखी गई है, जिसको अब पब्लिश कर दिया गया है। पत्रकार राणा अय्यूब की गुजरात दंगे को लेकर Sting operation किया गया था, जिसको लेकर एक किताब लिखी गई और अब उस किताब Gujarat file anatomy of a cover up में दावा किया है कि कई अधिकारियों ने 2002 गुजरात दंगे के समय राजनीतिक दबाव की बात मानी थी। नई दिल्ली में यह किताब जारी हुई। अय्यूब ने कहा है कि उन्होंने गांधीनगर स्थित बंगले पर मोदी का बयान रिकॉर्ड किया था। यह बयान घड़ी में कैमरा लगाकर रिकॉर्ड किया गया था। राणा अय्यूब ने कहा है कि सभी Sting operation में Amit Shah साझा कड़ी थे। वे उस समय गुजरात के गृह मंत्री हुआ करते थे और अब भाजपा अध्यक्ष हैं। शाह को सोहराबुद्दीन मामले में जेल भी जाना पड़ा था। 2014 में सीबीआई कोर्ट में उन्हें बरी कर दिया गया था। राणा अय्यूब का आरोप है कि तहलका ने उन्हें इस असाइनमेंट के लिए भेजा था, लेकिन बाद में राजनीतिक दबाव का जिक्र करते हुए स्टोरी छापने से इनकार कर दिया था। उनका दावा है कि उन्होंने Ashok Narayan, PC Pandey, GL Singhal, Rajan Priyadarshi, GC Raigar और वाई ए शेख का भी Sting operation किया था। उन्होंने खुद की पहचान अमेरिका की रहने वाली फिल्म मेकर के रूप में कराई थी और मैथिली त्यागी नाम बताया था। अय्यूब ने उस समय सीआईडी के चीफ रहे जीसी रायघर से पूछा था कि मुठभेड़ में क्या हुआ था, आप वहां थे। उन्होंने बताया कि रायघर का जवाब था कि मैं केवल एक में था, एक अपराधी फर्जी मुठभेड़ में मारा गया था। गलती यह हुई थी कि उन्होंने उसकी बीवी को भी मार दिया था। किताब में हरेन पांड्या मर्डर केस पर भी एक चैप्टर है। इसमें जांच अधिकारी वाई ए शेख के आरोपों को भी जगह दी गई है। बुक लॉन्च कार्यक्रम में पत्रकार हरतोष सिंह बल और राजदीप सरदेसाई व वकील इंदिरा जय सिंह भी मौजूद थे। सरदेसाई ने कहा है कि गुजरात दंगों के संबंध में वे एक बार एक वरिष्ठ जज से बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा, ये जो मुसलमान है वो कभी नहीं बदलेगा, उनके साथ तो यही होना था। जाने माने सुप्रीम कोर्ट के वकील ने बीते सोमवार को खुलासा किया कि पीएम मोदी और BJP के अध्यक्ष Amit Shah गुजरात के कत्लेआम और फेक एनकाउंटर्स में शामिल थे।
प्रशांत भूषण ने ट्विटर पर गुजरात की additional solicitor general Tushar Mehta के मेल को आधार बताते हुए कहा है कि भारत की रूलिंग पार्टी के इन दोनों नेताओं के शामिल होने में निश्चय ही सत्यता हो सकती है। भूषण ने ये भी इल्ज़ाम लगाया है कि मोदी सरकार दंगाइयों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रही थी। भूषण ने ये भी खुलासा किया था कि मेहता की गोपनीय रिपोर्ट सिर्फ कोर्ट के लिए थी, जो कि दंगाइयों को लीक करा दी गई थी। अगस्त 2011 में आईपीएस ऑफिसर संजीव भट्ट ने भी सुप्रीम कोर्ट को यही बताया था कि गुजरात सरकार, जिसे कि 2002 के दंगों के आरोपियों को सजा मिलनी चाहिए थी, पर खुद सरकार ने ही सूचनाएं लीक कर दी थी ताकि वह उन सूचनाओं को अपने बचाव के लिए इस्तेमाल कर सके। यूनियन होम मिनिस्ट्री से, जो कि BJP के राजनाथ सिंह द्वारा चलाई जा रही है, उसकी सहमति से भट्ट को हाल में ही उनकी नौकरी से बेदखल कर दिया था। भट्ट ने हमेशा ही कहा है कि उन्होंने जो गुजरात दंगों में मोदी सरकार के शामिल होने के बारे में जो सच बोला है, इसीलिए उन्हें इस सच की कीमत चुकानी पड़ी है। भट्ट ने ये भी आरोप लगाया है कि उस समय के गुजरात के मुख्यमंत्री narendra modi ने दंगों के दौरान पुलिस वालों को दंगों में विक्टिम्स की मदद करने से साफ मना कर दिया था, जिसकी वजह से 1200 बेगुनाह लोगों की जान गई थी। सुप्रीम कोर्ट में फाइल किए गए एफिडेविट में भट्ट ने उस ईमेल को भी शामिल कर लिया है जिसमें राज्य सरकार कुछ आरोपी के वकीलों के साथ मिलकर सूचनाएं शेयर कर रही थी, जिसको बाद में वकीलों ने आरोपियों का बचाव करने के लिए प्रयोग किया। आपको ये भी बता दें कि 2002 में गुजरात दंगों में 1200 सेकेंड भी ज्यादा लोग मारे गए थे, जिसमें अधिकतर मुस्लिम ही थे और कहीं ना कहीं दबी हुई जबान में BJP के कुछ कट्टर समर्थक आज भी इस नरसंहार का पक्ष लेते हुए भी नजर आते हैं और तेरह सालों के बाद भी इस मामले को सिवाय रफा दफा करने के अलावा और कुछ भी नहीं हुआ है। क्या सिर्फ इसलिए कि इस दंगे में पीएम मोदी और Amit Shah जैसे बड़े नेताओं का हाथ था, क्या इसीलिए आज तक गुजरात दंगों के आरोपी नहीं पकड़े गए? क्या उन 1200 सेकंड भी ज्यादा मासूम लोगों की जान की कोई कीमत नहीं? आखिर कब तक हमारे देश में ये रावण राज चलता रहेगा? आखिर कब तक सच्चाई झूठ के नीचे दबती रहेगी? Mind The News room की रिपोर्ट।
उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, सबसे जरूरी बात, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को अभी दबाएं और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।